Hello and welcome to the studio traders. Axis bank को आज के दिन हमने ट्रेड किया। कल के अकॉर्डिंग मेरे पास आज कौन सा स्टॉक होना चाहिए था और कैसे हमने एक्सिस बैंक को सिलेक्ट किया, इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। मॉर्निंग में देखिए प्राइस ने यहाँ पर एक सपोर्ट बनाया, इस सपोर्ट को डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया एंड अगेन डाउन साइड की तरफ गिर गया। कैसे हमने आज का टारगेट अपना बुक किया, हमें नहीं मालूम था कि लो बनेगा या क्या हाई बनेगा, सिंपली हमने बस लास्ट तक वेट किया। अभी जब आप इसको देखोगे हायर टाइम फ्रेम पर, सो हायर टाइम फ्रेम पर चलते हैं एंड डे टाइम फ्रेम पर कुछ एक पॉइंट्स बने थे, जैसे कि अप साइड की तरफ जाने के बाद में हाई लगाने के बाद प्राइस ने एक सेकंड रेड कैंडल बनाई थी जिसने कि एक स्विंग परफॉर्म किया था, एक स्विंग फॉर्म किया था हाई एंड इसके बाद में लो, और प्राइस इस लो के ऊपर ही ट्रेड कर रहा था पिछले तीन से चार दिन तक। इसके बाद में प्राइस हमारा आज एग्जैक्ट उसी रेंज उसी लेवल पर आया जहां से हमने इसके अंदर लोअर टाइम फ्रेम, वापस से फाइव मिनट पर चलेंगे, देखिए लोअर टाइम फ्रेम पर प्राइस हमारा एग्जैक्ट उसी जगह पर आया, वहाँ पर इसने सपोर्ट्स फॉर्म किए और जब लोअर टाइम फ्रेम के सपोर्ट्स ब्रेक होने लगे तब हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। ट्रेड बुक अपनी ओपन करेंगे, सो ट्रेड बुक इसको लॉगिन करते हैं, प्री लॉगिन है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग अपनी पोजीशन बुक देखते हैं। पोजीशन बुक में देखिए ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट है twelve thousand four hundred and fifty eight rupees sixty पैसे का ओवरऑल प्रॉफिट। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। सो twelve thousand and four hundred के अराउंड का प्रॉफिट है। आइडियली देखा जाए तो हमें आज आई सी आई सी आई को ट्रेड करना चाहिए था, बट क्यों हमने एक्सिस बैंक को देखो ट्रेड किया। ऑर्डर बुक में जाएंगे, सो ऑर्डर बुक में आप देखोगे कि टोटल जो इसके अंदर हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था eight nine six point three zero पर हमने ट्रेड इसके अंदर एग्जीक्यूट किया, एंट्री ली एट, इसको भी एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, eight nine zero eight nine zero point one five पर स्टॉप लॉस एंड एग्जिट जो हमने इसके इसके अंदर से की eight seven zero point nine zero पर अपनी एग्जिट कर ली थी। एक बार फिर से रिफ्रेश करते हैं, ओके परफेक्ट। सो ओवरऑल ये अपना आज का ट्रेड था। अपने ट्रेड्स को समझेंगे, हायर टाइम फ्रेम की क्या हमारी मार्किंग्स रही हैं, हायर टाइम फ्रेम पर हमने प्राइस को रीड कैसे किया, ये सारी चीज़ें। वापस से पोजीशन बुक में चलेंगे एंड देखिए सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आज का है वो है ट्रेड, ट्रेड के लिए जो हम स्टॉक सेलेक्ट करते हैं वन डे बिफोर हम कैसे किसी एक स्टॉक को सेलेक्ट कर सकते हैं, कैसे उसके ऊपर अपनी जो मार्किंग है, मार्किंग तो आप अपने अकॉर्डिंग ही करोगे। और ये जो सेकंड पार्ट का वीडियो होगा इसे एक्चुअली हमें कल के दिन अपलोड करना था, किसी रीज़न की वजह से हम कल नहीं कर पाए एंड सो उस वीडियो को भी हम आज के दिन ही शेयर करेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको लाइक कीजिएगा। आप लोग वीडियोस देखते तो हो बट उसे लाइक या कमेंट्स नहीं करते, आपके लाइक से हमें बहुत सपोर्ट मिलता है। So thanks and start. Chart पर चलने से पहले हम ड्राइंग्स में कुछ एक चीज़ें आपको समझाएंगे, इसके बाद में हम लोग चार्ट पर चलेंगे तो बहुत आसानी से समझ में आ जाएगी जो भी एनालिसिस हमारी आज की थी एक्सिस बैंक को लेकर के। सबसे पहली चीज़, यहाँ पर एक बेरिश कैंडल फॉर्म हुई और इस बेरिश कैंडल के फॉर्म हो जाने के बाद में प्राइस ने एक हाई लगाया बट ये एक नेगेटिव कैंडल, मतलब प्राइस हमारा अप साइड की तरफ ओपन हुआ बट क्लोजिंग इसने हमारी इस ग्रीन वाली कैंडल की रेंज के अंदर में आकर के ही दे दी। और इसके बाद में प्राइस ने हमारा अगले दिन प्रीवियस डे की कैंडल का लो ब्रेक कर दिया और वॉल्यूम्स इंक्रीज कर दिए। समझते चलिएगा, मतलब एक ग्रीन कैंडल फॉर्म हुई, उसके बाद में दो रेड कैंडल्स यानी कि बेरिश कैंडल फॉर्म हुई और उसके अंदर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रहे हैं और प्राइस ने ऑलरेडी एक अपना हाई लगाया हुआ है।
अब यहाँ से अगर प्राइस को वाकई में अप साइड की तरफ जाना है तो क्या करना होगा ना, इन ब्लैक वाली कैंडल्स के ऊपर में जाकर के ट्रेड करना होगा। क्यों? क्योंकि इन तीनों ही कैंडल्स ने मिलकर के एक स्विंग लगाया। बट यहाँ पर अगेन क्या हुआ कि सेलिंग की वॉल्यूम थोड़ी सी इंक्रीज हुई थी, इसके बाद में जब बाइंग की वॉल्यूम आई है तो ये कम है, मतलब जो पॉजिटिव कैंडल्स की वॉल्यूम है वो कम हो रही है। एंड अगेन जब यहाँ पर प्राइस हमारा नीचे की दिशा में गिर रहा है तो फिर से यहाँ पर वॉल्यूम्स ज़्यादा हमें दिख रही हैं। इसमें हमें एक चीज़ ये समझ में आती है कि जब प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है तो यहाँ पर वॉल्यूम्स कम हो रही हैं, और जब जब प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिरने की कोशिश कर रहा है तो वॉल्यूम्स इसकी इंक्रीज हो रही हैं। एक्सिस बैंक को हम जब से देख रहे हैं, ये जो ब्लैक वाली कैंडल फॉर्म हुई थी, प्राइस इस ब्लैक वाली कैंडल के अप साइड की तरफ ही ट्रेड कर रहा था। आज इसने क्या किया ना कि वॉल्यूम्स अच्छी खासी वॉल्यूम के ब्रेकआउट हुए थे। वॉल्यूम के ब्रेकआउट कर देने के बाद में प्राइस हमारा इस रेंज के बाहर निकला, और जैसे ही प्राइस हमारा हमारी इस रेंज के बाहर निकला ना, कंफर्मेशंस मिल चुके थे कि प्राइस ने वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट दिए हैं। इस जगह पर हम चाहें तो अपना एक ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, थोड़ा सा मूवमेंट होने की उम्मीद इसके अंदर बढ़ जाती है। आइडियली अगर देखा जाए तो मेरे पास आईसीआईसीआई बैंक होना चाहिए था ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए। आईसीआईसीआई बैंक को हमने रिजेक्ट क्यों कर दिया कि हम इसको ट्रेड नहीं करेंगे, just because of higher time frame पर प्राइस ने एक रेंज फॉर्म कर दी थी। ये जो ब्लैक वाली कैंडल है, इस ब्लैक वाली कैंडल के बाहर की तरफ प्राइस हमारा नहीं जा रहा था। कल के वीडियो में हमने ये साफ साफ कहा था कि प्राइस अगर इस वाली रेंज के बाहर की तरफ निकला ना तो एक अच्छा मूव दिखाएगा। आईसीआईसीआई बैंक ने मॉर्निंग में एक छोटी सी गैप अप ओपनिंग दी। जब फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर आप देखोगे तो देखिए इसने एक छोटी सी गैप अप ओपनिंग दे दी थी। एंड वहीं जब हम एक्सिस बैंक को देख रहे हैं, क्योंकि कल की हमारी वॉच लिस्ट के अंदर एक्सिस बैंक भी था, सो एक्सिस बैंक ने आज क्या किया ना, गैप अप ओपनिंग नहीं दी, वो मॉर्निंग से हमें वीक लग रहा था। अब डे टाइम फ्रेम पर जब हम लोग देख रहे हैं तो देखिए यही वो सारी कैंडल्स है ना, एक तो हमारी बुलिश कैंडल, इसके बाद में जब आप वॉल्यूम्स को ऑन कर लोगे तो आपको यहाँ पर दिख जाएगा, साफ साफ दिखेगा कि प्राइस जब नीचे की दिशा में गिर रहा है, देखिए इसने एक डाउन मूव दिखाया, वॉल्यूम्स इंक्रीज हो गए। प्राइस जब हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है तो देखिए वॉल्यूम्स कम है। फिर से जब हमारा प्राइस नीचे की दिशा में जा रहा है तो वॉल्यूम्स इसकी इंक्रीज हो रही हैं, और प्राइस हमें मिला कहाँ पर, एग्जैक्ट स्विंग लो पर। सो ये वाली जो कैंडल है जस्ट इसके लो पॉइंट पर हमको हमारा एक्सिस बैंक दिखा। अब फाइव मिनट के टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग जब हम एक्सिस और आईसीआईसीआई बैंक को देखेंगे तो वो गैप अप कर रहा है और ये गैप डाउन कर रहा है। गैप डाउन ये कहाँ पर कर रहा है, हमारे इस वाले लेवल के पास में। ये फटाफट stock screener भी आपको बताया था कि जो प्री मार्केट ओपनिंग के जितने भी स्टॉक्स होते हैं ना वो यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि प्री मार्केट ओपनिंग के सेशन में एक बार इसको रिफ्रेश कर लेते हैं। सो प्री मार्केट की वॉल्यूम एंड ये वाली वॉल्यूम, रेगुलर वॉल्यूम्स को आप जेड टू ए कर देंगे तो देखिए फोर्थ पोजीशन पर आपका एक्सिस बैंक आ गया। फोर्थ पोजीशन पर Divi's lab one, Adani enterprises दो, Whirlpool three and Axis bank fourth. Fourth position पर हमारा एक्सिस बैंक था, क्योंकि इसके अंदर अच्छे खासे वॉल्यूम के ब्रेकआउट हुए थे।
दूसरा, मनी कंट्रोल की वेबसाइट से हम कैसे स्टॉक्स को निकालते हैं जिन्हें हमें कल ट्रेड करना होगा। इसी तरह से एक्सिस बैंक हमारी कल की लिस्ट में भी था और आज मॉर्निंग में ये फटाफट stock screener के अंदर आया, क्योंकि प्री मार्केट के सेशन में इसके अंदर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो चुके थे और इसको हम ऑलरेडी वॉच भी कर रहे थे, क्योंकि आईसीआईसीआई और एक्सिस आप देखोगे तो दोनों सिमिलर ही चलते हैं। इसके बाद में मनी कंट्रोल की वेबसाइट से हम टॉप फाइव के स्टॉक्स निकालते। अब इन टॉप फाइव में एक्सिस बैंक नहीं था, इन टॉप फाइव में था हमारा आईसीआईसीआई बैंक। एंड आईसीआईसीआई के अंदर हमने आपको बताया कि इस वाले लेवल के नीचे ही हम इसको ट्रेड करेंगे। इसने गैप अप ओपनिंग दे दी और एक अच्छा खासा मूव हमें मिल गया कि अगर इसको नीचे की तरफ गिरना तो इस लेवल के ब्रेकआउट का अगर हम वेट करेंगे तो ठीक ठाक मूवमेंट मतलब ऑलरेडी ये कर चुका होगा, तो हम इसको ट्रेड नहीं करेंगे। एंड सिक्स अपना एक्सिस बैंक था। सो जस्ट बिकॉज ऑफ कि कल की लिस्ट में भी एक्सिस बैंक हमारे पास था एंड फटाफट stock screener में भी हमारे पास एक्सिस बैंक आया और इसने डे टाइम फ्रेम के लेवल की जितनी भी अपनी रिक्वायरमेंट्स थी उन सभी को पूरा किया, जिस वजह से हमने इसको ट्रेड किया। अब बात आती है लोअर टाइम फ्रेम के प्राइस की एनालिसिस की। हायर टाइम फ्रेम पर हम देख रहे हैं कि ये वाले जो अपने लोज हैं ये इंपॉर्टेंट हैं। ब्लैक वाली कैंडल आप देख रहे होगे, ब्लैक वाली जो लाइन है, प्राइस ने हमारी इस लाइन को ब्रेक किया एंड ब्रेकआउट कर देने के बाद में एक स्विंग हाई। हमने क्या किया, जो फर्स्ट ग्रीन कैंडल होती है डे की फर्स्ट ग्रीन कैंडल, इसे अपना सपोर्ट एरिया माना और इस ब्लैक वाली कैंडल को भी। प्राइस जितने भी फॉर्म हो रहे हैं हमारी इस ब्लैक वाली कैंडल की रेंज के अंदर ही बन रहे हैं। आप देख रहे होंगे कि जितने भी स्विंग्स बने हैं हमारे मॉर्निंग के, वो इस ब्लैक वाली कैंडल की रेंज के अंदर ही फॉर्म हो रहा है। और जैसे ही प्राइस ने इस रेंज के बाहर निकलने की कोशिश की, यहाँ से हमारा ट्रेड अपना एग्जीक्यूट हुआ और जो भी हमारा स्विंग हाई था मॉर्निंग का, ट्रेड एग्जीक्यूट करने के पहले के जो स्विंग लगे हुए थे वहाँ पर हमने अपना स्टॉप लॉस लगाया eight nine zero point one five का। सो इस एरियाज पर अपने स्टॉप लॉस लगे। हमें जो अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करना था इस ग्रीन वाली कैंडल के जस्ट नीचे अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करना था, बट वहीं पर हमने देखा कि ये ब्लैक वाली कैंडल भी कुछ ना कुछ सिग्निफिकेशन मॉर्निंग में दिखा रही है, क्योंकि जिस स्पीड से ये गिरी है ना और प्राइस ने एक रिट्रेसमेंट दिखाया, अब अगर इसको गिरना है तो इस ब्लैक वाली कैंडल को भी ये ब्रेक कर सकती है। सो प्राइस यहाँ से हाई की तरफ गया और जैसे ही इस वाली रेंज को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करने लगा, वैसे ही हमने यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। लास्ट तक वेट करने के पीछे का रीज़न ये था क्योंकि एक्चुअल जो हमारा टारगेट था, प्राइस ने लास्ट टाइम जहाँ पर अपना लाइफ टाइम हाई लगाया था वही हमारा टारगेट एरिया था। जब आप इसको डे टाइम फ्रेम पर देखोगे तो देखिए ये अपना एक एरिया बनता है, ये ग्रीन वाली कैंडल, और यही इसका लाइफ टाइम हाई था। एंड इस हाई को ब्रेक किया हमारी इस ग्रीन वाली कैंडल ने। इस ग्रीन वाली कैंडल ने हाई को ब्रेक कर दिया, नए लाइफ टाइम हाई को, और यहाँ से फिर प्राइस ने एक नया स्विंग लगाया। अब अगर प्राइस हमारा स्ट्रॉन्ग है तो इस रेंज के अंदर चला जाए, और नहीं तो फिर इस वाले स्विंग को जैसे प्राइस ने ब्रेकआउट कर दिया ना, तो नेक्स्ट जो हमारे टारगेट लेवल निकल के आए वो eight double six point nine zero के थे। सो यहाँ तक हम वेट कर रहे थे और यही एक रीज़न था कि लास्ट तक हमने एक्सिस बैंक को होल्ड किया। और जब देख लिया कि तीन कहीं इसके आसपास में हम तीन बजकर दस मिनट या तीन बजकर आठ मिनट के पास में हम यहाँ से एग्जिट हो चुके थे। सो ओवरऑल अपना ये एनालिसिस था, ट्वेल्व थाउजेंड एंड फोर हंड्रेड के अराउंड का प्रॉफिट है। आई होप कि सारी चीज़ें समझ में आएंगी। देखिए बिल्कुल सिंपल वे में हमने समझाया है कि डे टाइम फ्रेम पर कैसे हमने वॉल्यूम्स का यूज़ किया और अपने लेवल्स निकाले। एक्सिस बैंक को ही सिलेक्ट करके ट्रेड करने के पीछे का रीज़न क्या है, फिफ्टी परसेंट हमने आपको बता दिया, इन फिफ्टी परसेंट अभी आप देखोगे।
Hello traders and welcome to the studio members. Larsen and Toubro को आज हमने अपने प्राइवेट ग्रुप में मॉर्निंग में ट्रेड करने के लिए शेयर किया था। यहाँ पर इसने हमें एंट्री दी, एंट्री देने के बाद में थोड़ा सा मूवमेंट इसने हमें डाउन साइड की तरफ दिखाया एंड अगेन यहाँ पर स्टॉप लॉस सेट कर दिया इसने। मार्केट है देखिए चलता रहता है ये सब। लर्सन एंड टर्बो के अंदर ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले मेरा व्यू था कि प्राइस का एक ये रेजिस्टेंस लेवल है, मे भी हो सकता है कि प्राइस अगर अपने रेजिस्टेंस रेंज के नीचे की तरफ आकर के अपनी रेंज का ब्रेकआउट कर देता है ना, तो यहाँ से गिर जाएगा। बट जैसा हमने सोचा मार्केट ने उस तरह से रिएक्ट नहीं किया। हाँ, एक रेजिस्टेंस के ऊपर था, ये स्ट्रॉन्ग था, यहाँ पर आकर किसने हमें ट्रैप किया नीचे की दिशा में एंड यहाँ से फिर ये ऊपर की तरफ चला गया। अब क्योंकि मार्केट क्लोज हो चुकी है तो हम लोग बहुत अच्छी तरह से एनालिसिस कर सकते हैं कि ये हो गया वो हो गया, यहाँ से प्राइस को ऊपर जाना था और जितने इंडिकेटर हैं सारे के सारे काम करने लगेंगे बिकॉज मार्केट चल चुकी है ना। मार्केट चल जाने के बाद के एनालिसिस का कोई मतलब नहीं होता। मार्केट चलने से पहले आपने प्राइस को कैसे एनालिसिस किया यही इंपैक्ट डालता है। फ्राइडे को जो स्टॉक हमने अपने ग्रुप में शेयर किया था प्रॉफिट में निकले हम लोग। थर्सडे को भी जो स्टॉक शेयर किया था प्रॉफिट में निकले थे। मंडे मतलब जितने भी स्टॉक्स हम ट्रेड कर रहे हैं अपने प्राइवेट ग्रुप में हम शेयर कर देते हैं। सो ठीक ठाक प्रॉफिट लेकर के हम लोग वहाँ से निकलते हैं। बट होता है कभी कभी स्टॉप लॉस भी जाता है। तो करीब तीन या साढ़े तीन हज़ार रुपये का लॉस हमने आज के दिन बियर किया, लॉस बुक करके चुपचाप निकल के बाहर। आज के दिन हम आप लोगों को stock selection के तरीका बताएंगे कि एक दिन पहले अगर आपको किसी स्टॉक को निकाल के रखना है, मेरे पास टाटा स्टील है, मेरे पास जे एस डब्ल्यू स्टील है, वन डे बिफोर ही हमको मालूम है कि ये ऐसा स्टॉक है जिसके अंदर कुछ स्पार्क हमको कल के दिन देखने को मिल सकता है, मूव हमें देखने को मिल सकता है, तो आज ही उसके अंदर हम अपने लेवल्स निकाल लें। किस स्टॉक में लेवल निकालना है ये हम बता देंगे, बाकी आपकी एनालिसिस रहेगी उसके अंदर, आपकी अपनी रीडिंग रहेगी कि डे टाइम फ्रेम पर आप प्राइस को रीड कैसे करते हो। मेरा एक छोटा सा काम आज के दिन होगा कि कौन से स्टॉक के अंदर आप लोग ये फाइंड कर सकते हो, किस स्टॉक को कैसे आपको रीड करना है, ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है। बहुत सिंपल सी टेक्निक होती है। एंड देखिए यहाँ पर दो तरह की वॉल्यूम्स हम लोगों को शो होती हैं। एक होता है क्वांटिटीज़, ये पूरे दिन में कितनी वॉल्यूम्स ट्रेड की गई, मतलब आज ही के दिन में माल उठाया गया है और आज ही के दिन में शॉर्ट कर दिया गया है। दूसरा, आज के दिन अगर माल हमारा उठा है तो वो कल के लिए कौन लेकर के गया है। माल आज उठाया तो गया है बट बेचा नहीं गया है, ट्रेडर्स ने होल्ड कर लिया है उसको दो या तीन दिन के लिए, जो भी उनका व्यू है उसके अकॉर्डिंग उसने माल को होल्ड कर लिया है। अब यहाँ पर जो हमें शो होती हैं ये क्वांटिटीज़ होती हैं कि आज ही खरीदा गया है और आज ही बेच दिया गया है। डिलीवरी क्वांटिटीज़ यहाँ पर शो नहीं होती। सो डिलीवरी क्वांटिटीज़ का यूज़ हम लोग आज के दिन करेंगे स्टॉक सेलेक्ट करने के लिए। सिंपली आपको जाना है मनी कंट्रोल की वेबसाइट पर। देखिए मनी कंट्रोल की वेबसाइट, ओके मनी कंट्रोल पर आ गए एंड मनी कंट्रोल से आप सीधे चले जाइए मार्केट पर। ये है ना मार्केट, इस पर क्लिक कर दीजिए एंड मार्केट के बाद से आप सीधे यहाँ पर आइए डिलीवरी स्टैटिक्स, डिलीवरी स्टेट्स पर, ये वाला है ना, डिलीवरी स्टेट्स पर क्लिक कर दीजिए। देखिए काफ़ी इसमें और भी काफ़ी सारे ऑप्शन हैं, आप चाहो तो उसको एक्सप्लोर कर सकते हो। हम स्पेसिफिक एक पॉइंट बताएंगे जिसका यूज़ आपको करना है। देखिए यहाँ पर जाकर के C N X Nifty select कर लीजिए।
जो वैल्यूएबल स्टॉक्स हैं वो यहाँ पर आ जाएंगे, जिसके अंदर आपको अच्छी खासी वॉल्यूम मिलेगी, मैनिपुलेशंस कम होंगे स्टॉक्स के अंदर। अब यहाँ पर ये जो डिलीवरी वॉल्यूम आपको दिख रहा है ना, देखिए काफ़ी सारी हैं, लाइक ये ट्रेडेड वॉल्यूम्स, ये टोटल ट्रेडेड क्वांटिटीज़ हैं। 5 डेज़ की एवरेज वॉल्यूम को इसने, अ, डिलीवरी वॉल्यूम को एवरेज कर दिया है। इसका अपना अलग यूज़ होता है, इन वॉल्यूम्स का अलग यूज़ होता है। 5 days delivery average volume, delivery change percentage, इन सब पॉइंट्स का अलग अलग तरह से हम लोग यूज़ करते हैं अपने ट्रेडिंग सेशन में। आपको जो हम बता रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ डिलीवरी वॉल्यूम है कि डिलीवरी वॉल्यूम आज कौन से स्टॉक के अंदर सबसे ज़्यादा उठी है। आप इसके ऊपर जस्ट एक क्लिक कर दोगे ना, जिस स्टॉक में सबसे ज़्यादा डिलीवरी उठाई गई है वो स्टॉक सबसे ऊपर आ जाएगा। आपको सिर्फ एक काम करना है, 1 2 3 4 एंड 5, टॉप 5 स्टॉक्स को उठा लीजिएगा एंड इसके ऊपर अपने लेवल्स मार्क करके रख दीजिएगा। ये 5 वो स्टॉक्स होने चाहिए जिसको कि आपने एक दिन पहले रीड किया है। लेवल दो तरह से निकलते हैं, या तो आप लाइव मार्केट में निकाल लो या तो फिर वन डे बिफोर लेवल्स निकाल लो। हम लोग one day before stock selection की बात कर रहे हैं, मतलब एक दिन पहले स्टॉक्स को कैसे निकालेंगे, लेवल्स किस तरह से निकालना है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपके एनालिसिस, आपकी रीडिंग। जब आप अपने इस चैनल पर जाओगे तो बहुत सारे वीडियोस हमने अपलोड किए हुए हैं कि डे टाइम फ्रेम पर आपको रीडिंग कैसे करनी है, लोअर टाइम फ्रेम पर रीडिंग कैसे करनी है, एक एक चीज़ यहाँ पर हमने बताई हुई है। मतलब अब छोटी से छोटी भी चीज़ को आप अगर पकड़ करके उसकी प्रैक्टिस कर लोगे तो फिर किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हमें तो ज़रूरत ही नहीं पड़ती कि हम फलाने स्कैनर पर चले जाएँ, उस वेबसाइट पर चले जाएँ, वहाँ से स्टॉक्स निकालें। हमारे पास इतने स्टॉक्स हैं, 90% ऑफ ट्रेड हमारे इन जितने भी मेरी वॉच लिस्ट में स्टॉक है ना, इससे चल जाते हैं, इससे काम हो जाता है हमारा। लेकिन इसके बावजूद भी अगर आपको ज़रूरत पड़ती है स्टॉक्स की तो इस वेबसाइट पर जाओ और जो तरीका हमने बताया है ना स्टॉक्स को निकालने का, इस तरह से स्टॉक्स निकालो, काम करो, बहुत आसानी हो जाएगी आपको काम करने में। अब जैसे टाटा स्टील है, आईटीसी है, कोई भी स्टॉक, जैसे आईसीआईसीआई बैंक है, टॉप 5 उठाने, हम सिर्फ आईसीआईसीआई का एग्जाम्पल आपको दे रहे हैं। इसको सिलेक्ट कर लिया एंड सीधे हमने आईसीआईसीआई बैंक ओपन कर दिया डे टाइम फ्रेम के लेवल पर। अब हमें इसके अंदर करनी है रीडिंग। देखिए वॉल्यूम्स ऑन है और लेवल्स निकाल लीजिए। कौन कौन से हमने तरीके आपको बताए, Falling Rose बताया। देखिए Falling Rose का पैटर्न भी बन रहा है यहाँ पर, तो डिलीवरी भी उठी है इसके अंदर, मतलब कि कहीं ना कहीं स्ट्रॉन्ग है, मूव मिल सकता है आपको इसके अंदर। तो ये आपका हो जाएगा एक सपोर्ट एरिया। अब अगर Falling Rose वाला पैटर्न आपने नहीं देखा, मतलब वो वाला वीडियो, तो यहाँ पर देखिए falling rose, falling rose, falling rose, इस वाले वीडियो में जाइए तो आपको Falling Rose का कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। फॉलिंग, हाँ देखिए Falling Rose trading strategy पूरा नहीं है, लेकिन इस वीडियो के थ्रू समझ में आ जाएगा आपको कि Falling Rose होता क्या है। सेम स्ट्रक्चर आपका आईसीआईसीआई बैंक के अंदर बना हुआ है, आप ट्रेड कर सकते हो इसको। लेवल्स निकालने आपको आने चाहिए कि किस तरह से आईसीआईसीआई बैंक को आप ट्रेड करोगे, किसी भी स्टॉक को आप ट्रेड करोगे। अब जैसे कि अगर सिंपली हम देखें तो ट्वेंटी एट्थ ऑफ अक्टूबर का जो हाई है ना, इसके ऊपर अगर मार्केट निकली तो आपको मूव देखने को मिल जाएगा, लेकिन मे बी चांस है कि प्राइस आपका कल के दिन थोड़ा बहुत डाउन साइड की तरफ का मूव दिखाए। अगर प्राइस ने इस वाली कैंडल का लो ब्रेक कर दिया तो आईसीआईसीआई बैंक देखिएगा कल करता क्या है, है ना, एक अच्छा मूव आईसीआईसीआई बैंक के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। थैंक्स एंड आई होप कि वीडियो के थ्रू ज़रूर कुछ ना कुछ आपने सीखा होगा। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगता है तो उसको लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कर दीजिएगा एंड अगर चैनल पर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks and we will meet again.